हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Vivek Mishra Trading में। टेस्ट इन्वेस्टर हम लोग इस वीडियो में भी एक कंपनी का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट डिस्कस करने वाले हैं जिसका नाम vikas ecotech limited है। तो कैसे आए हैं इसके क्वार्टर थ्री के नतीजे, उसको हम लोग इस वीडियो में समझेंगे। तो मेरे साथ वीडियो में बने रहिए। जो चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल ऑल पे रखें जिससे आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे भी हम लोग शेयर मार्केट से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट पोस्ट करते रहते हैं, जैसे न्यूज़ हो गया, डिविडेंड अनाउंसमेंट हो गया और क्वार्टरली अर्निंग रिजल्ट्स जो अलग अलग वेबसाइटों पे पोस्ट होता है वहाँ पे मैं पोस्ट कर देता हूँ, शेयर कर देता हूँ मतलब आप लोगों से, तो वहाँ पे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और अगर आपको वीआईपी मेंबरशिप शिप चाहिए तो आप या तो यूट्यूब पे ज्वाइन करके ले सकते हैं या फिर टेलीग्राम पे भी ले सकते हैं। वहाँ पे भी पिन कमेंट में बताया हुआ है कि कैसे ले सकते हैं। और उसके बाद वहाँ पे ज्वाइन करने के साथ ही दोस्तों आप अपने डाउट और क्वेश्चन से रिलेटेड जो शेयर मार्केट में अभी क्या करना चाहिए या किसी शेयर में आप फंसे हुए हैं तो बाकी सारी चीज़ें जो आपको जाननी है वहाँ पे पूछ सकते हैं। चलिए अभी हम लोग फटाफट इस कंपनी को समझते हैं, vikas ecotech limited को। फर्स्ट टाइम डिस्कस कर रहा हूँ शायद मैं इस कंपनी को, क्योंकि मुझे बिल्कुल इसका याद नहीं है कि लास्ट टाइम मैंने इसको डिस्कस किया था या नहीं। तो इसका हम लोग प्रोफाइल भी रीड करेंगे, समझेंगे और फाइनेंसर्स को भी समझेंगे और उस पर भी चर्चा करेंगे और उसके बाद चार्ट पे भी नज़र रखेंगे। तो अभी डिस्कस करते हैं इस कंपनी को। पेनी स्टॉक में आ जाता है, मार्केट कैपिटल भी बहुत बड़ी नहीं है, तो केमिकल में आ जाती है कंपनी और फोर रुपीज़ एट्टी फाइव पैसे के अराउंड ट्रेड कर रही है। जून एक को अब नेक्स्ट अर्निंग रिजल्ट्स आने हैं क्वार्टर फोर के, तो वो अभी बहुत दूर है दोस्तों, उसका अभी हम लोग नहीं, ठीक है, तो इसको अभी हम लोग दूर ही रखते हैं। फिलहाल हम लोग जो यहाँ पे बात करने वाले हैं अर्निंग पर शेयर की, इसको भी इग्नोर करिए, ये पता नहीं क्यों मेंशन है यहाँ पे। तो अभी हम लोग जैसा कि देख रहे हैं यहाँ पे आपको दिखेगा कि 0.35 है अर्निंग पर शेयर नेगेटिव में। मार्केट कैपिटल इसकी ज़्यादा बड़ी नहीं है, बस 400 करोड़ की अराउंड की मार्केट कैपिटल है, तो इस पे 1000 करोड़ से ये कम की मार्केट कैपिटल है। तो इस पे बीएसई के जो रूल्स एंड रेगुलेशन नए आए थे वो कुछ लागू होते हैं कि 1000 मार्केट कैपिटल कम होने की वजह से ये एक सीमित रैली दिखा सकता है एक साल के पीरियड और छः साल में, और आप उसको अच्छे से रीड कर सकते हैं। मैं बार बार वो चीज़ एक्सप्लेन नहीं करने वाला हूँ, आप वेबसाइट पे जाएंगे आपको मिल जाएगा। ये आपको दिखेगा दोस्तों कि दो रुपये से लेके ये दो रुपये चालीस पैसे के काफ़ी टाइम से था, फिर उसके बाद ये कंपनी ऊपर भी गई थी और वापस से ये चलने लग गया है और ऊपर जा रहा है और अच्छी तरीके से जा रहा है। पर इस इन शेयरों में दोस्तों वही चीज़ रहती है इन्वेस्टमेंट की, कि इनमें अगर इन्वेस्टमेंट आती है तो ये बहुत तेज़ी से भागने लग जाता है, जैसा कि अभी इसमें दिखाई भी दे रहा है। पर हम इसकी फाइनेंशियल समझ लेते हैं, क्योंकि आप लोगों का वही था कि सर इसको एक्सप्लेन कर दीजिएगा। तो दोस्तों अभी देखिए इसकी मार्केट कैपिटल जो है वो 401 करोड़ की अराउंड की है। बुक वैल्यू 1.83 रुपीस की है, तो बुक वैल्यू से शेयर अब अब ट्रेड कर रहा है, पर ये कुछ इतनी ज़्यादा बड़ी रेंज नहीं है कि बहुत ऊपर है, तो ठीक है। बाकी इसका ऑल टाइम हाई प्राइस देखेंगे आप लोग तो 27.2 है। स्प्लिट भी हुआ था अभी कुछ टाइम पहले, कुछ टाइम पहले मतलब मंथ पहले, तो वो भी चीज़ आ जाती है। और इसके 12 महीने की परफॉर्मेंस की बात करें दोस्तों तो आपको दिखेगा सेल में इसके प्रॉफिट ग्रोथ में इसके गिरावट आई है 5.38%, जबकि सेल ग्रोथ जो है वो बहत्तर परसेंट इंक्रीज हुई है पिछले 12 महीने की परफॉर्मेंस में। तो ये काफ़ी अच्छी बात आ जाती है। और जो अभी नतीजे आए हैं वो काफ़ी बेटर हैं। यहाँ पे उसका आपको परेट दिख रहा है डिफरेंस। तो सितंबर से जो दिसंबर में आया है वो 428% इंक्रीज हुआ, बहुत बेहतरीन। प्रमोटर्स की होल्डिंग भी 15.6 की है, तो कम ही है, कुछ इतनी ज़्यादा है नहीं। और यहाँ पे आपको दिख जाएगा कि कौन-कौन से केमिकल्स और सोल्यूशन eco-friendly हो गए, और रबड़ के प्लास्टिक कंपाउंड हो गए, वो सब बनाती है कंपनी। तो यहाँ पे बता रखा है कि क्या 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 हाई एंड स्पेशलिस्ट केमिकल्स, तो ये सब कुछ यहाँ पे मेंशन है कंपनी का। और आपको दिखेगा रिटर्न ऑन एसेट भी कंपनी का नेगेटिव में ही था और आर ओ ई भी नेगेटिव में ही चल रहा है कंपनी की। अब फेस वैल्यू वन आ जाती है, तो मतलब फ्यूचर में शेयर प्राइस स्प्लिट नहीं होगा, ये जस्ट इन्फॉर्मेशन है, इसको आप नेगेटिव या पॉजिटिव में मत लिया करिए। तो ये चीज़ मैं यहाँ पे क्लियर कर दिया। अभी हम लोग डिस्कस करते हैं डायरेक्ट इसके रिजल्ट्स को कि कैसे इसके रिजल्ट्स आए हैं और कैसे हैं। तो रिजल्ट्स दोस्तों बहुत ही बेहतरीन है, जैसा कि ऊपर भी आपको डिफरेंस में दिख गया होगा। अभी हम लोग थोड़ा मैं इसको और ऊपर करता हूँ, अभी हम लोग इसको डिस्कस कर रहे हैं तो मैं एक बार आपको क्लियर कर दूं कि अभी देखिए हम लोग ये दिसंबर जो जस्ट अभी क्वार्टर थ्री के आए हैं वो नंबर है, ये पिछला क्वार्टर का है, क्यू टू है ये, ठीक है। तो और ये हो गया लास्ट ईयर का, तो इसको वाई लिख लेते हैं। तो यहाँ पे आपको दिखेगा दोस्तों कि जो ऑपरेटिंग से प्रॉफिट हुआ है कंपनी का, यहाँ पे जो अभी लेटेस्ट वाला आया है 8.73 करोड़ का हुआ है, जो कि बहुत बड़ा नंबर है। लास्ट ईयर बस 1.135 करोड़ का हुआ था, 1.35 करोड़ का हुआ था, तो स्टिल बहुत बड़ा जंप है ये इसके वाई एंड वाई बेसिस पे। और नेट प्रॉफिट में आपको दिखेगा लास्ट ईयर बस 0.0, मतलब 2 लाख से भी कम का प्रॉफिट मेरे ख्याल से, हाँ, तो बहुत कम का प्रॉफिट हुआ था। और यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो जो है 3.43 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है, जो कि बहुत ज़्यादा बड़ा आ जाता है लास्ट ईयर से। अब लास्ट क्वार्टर से भी कंपेयर करें दोस्तों तो क्लियरली बहुत ही बेहतरीन नंबर है। अभी लास्ट क्वार्टर में भी बस पैंसठ लाख का प्रॉफिट हुआ था और यहाँ पे 3.43 लाख करोड़ का प्रॉफिट हुआ है, तो बहुत बड़ी जंप है लास्ट क्वार्टर से भी और लास्ट ईयर से तो क्लियरली आपको दिखेगा ही। तो ये एक शुरुआत कह सकते हैं दोस्तों कि कंपनी में अब परफॉर्मेंस अच्छी है, पर इसका कुछ कहा नहीं जा सकता। अब मैं ये चीज़ क्यों नोटिस आपको करवा रहा हूँ, क्योंकि आप देखिए दोस्तों यहाँ पे हम लोगों को कि पुराने नंबरों में भी इन, इस कंपनी ने कहीं कहीं पे अच्छा अच्छा परफॉर्म किया है, फिर कहीं पे गिर गई है तीन क्वार्टर, फिर फिर कहीं पे थोड़ा ठीक परफॉर्म, फिर बहुत बिलो बिलो बिलो, और फिर वापस से ये ठीक परफॉर्म कर रही है। तो इसका कुछ ऐसा फिक्स नहीं रहता, और जिन कंपनियों का फिक्स नहीं रहता है उसको लोग बहुत ज़्यादा अवॉइड करते हैं इन्वेस्टमेंट करने के लिए। जैसा कि आपको अभी मार्केट कैपिटल इसकी इतनी कम है और काफ़ी टाइम से है कंपनी, तो उसकी वजह से आपको दिख रहा होगा। पर क्योंकि शेयर का प्राइस जब एक बिलो प्राइस पे मिलेगा तो जाहिर सी बात है हर कोई इन्वेस्टमेंट करेगा। और कंपनी के देखिए कमियां भी बहुत सारी हैं, यहाँ पे आप लोगों को वो भी दिख जाएंगी। तो रिजल्ट्स का बात करें तो इस बार के नतीजे काफ़ी बेहतरीन है, नो डाउट बहुत अच्छा नंबर आया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट से लेके नेट प्रॉफिट बहुत बेहतरीन हुआ है। और पर यहाँ पे आपको दिखेगा ओवरऑल में देखें तो हम लोग दोस्तों जो काफ़ी पुराने टाइम से है 2010 से अभी लेटेस्ट तक का डाटा देखेंगे तो सेल में इंक्रीज हुआ कहीं कहीं पे। फिर कंपनी देखिए, इस कंपनी में वो चीज़ रही है दोस्तों कि कुछ कंपनियां होती हैं ना जो कि स्टार्ट करती हैं बिलो से, एक पीक पे जाती हैं और उसके बाद वापस से फिर गिरना शुरू हो जाती हैं। तो वो चीज़ आपको इसके सेल्स में दिख रहा होगा। ये देखिए स्मॉल से शुरू किया, ये बहुत पीक पे आया इसकी सेल, फिर उसके बाद वापस से सेल डाउन हुई, डाउन हुई, और फिर ये अभी ये तो इसमें आप अगर कोविड को भी दोष दे देते हैं तब भी इसके नंबर पहले से ही ढीले आ रहे थे, तो इसमें थोड़े और गिर गए होंगे कोविड की वजह से, वो चीज़ आप कह सकते हैं। तो ऐसे नतीजे हैं। बाकी इसका ओवरऑल काफ़ी पुराने टाइम से देखें तो वहाँ पे भी लास्ट ईयर से इसके नंबर नेगेटिव में हो रखे हैं, जो कि एक अच्छा संकेत नहीं है। अभी 12 महीने में सेल तो अच्छी हुई है पर अभी भी स्टिल नंबर इसके नेगेटिव में चल रहे हैं। तो इस हिसाब से इस कंपनी का है। अभी भी डेप्ट इस पे है और परफॉर्मेंस में भी काफ़ी पीछे अभी नज़र आती है। मार्केट कैपिटल को भी देख लें, प्लास्टिक प्रोडक्ट का भी मेंशन कर रखा है, तो वो भी चीज़ें हैं इस कंपनी की, क्योंकि रबड़ का जैसा मैंने आपको बताया। तो इस टाइप का इसका रिजल्ट्स आया है। इस बार के नतीजे अच्छे हैं पर पुरानी कंडीशंस कंपनी की बहुत बेहतरीन नहीं है, तो थोड़ा ज़्यादा ही रिस्की शेयर आपको नज़र आता, मेरे को नज़र आता है इसमें। बाकी तो आप पे है। अब बात कर लेते हैं इसको खरीदने की और बाकी चीज़ों की। तो देखिए दोस्तों, इसमें तो पहली बात तो मौका बहुत ही कम मिलता है, और जब मौका मिलता है तब लोग बहुत भर के खरीदते हैं। ये देखिए अभी मौका मिला था तो लोगों ने कितना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट किया है। आपको मैं एक बार वॉल्यूम दिखाता हूँ, आप चौंक जाएंगे। आपको मैं आपको लिए पहले मैं सर्कल कर देता हूँ। आपको इस जगह को देखना है, ठीक है, इस जगह को देखना है आपको। और अब मैं आपको वॉल्यूम दिखाता हूँ। ये देखिए 61.288 मिलियन का वॉल्यूम जनरेट हुआ है दोस्तों 13 जनवरी को। एक क्योंकि इस दिन सर्किट नहीं लगा था, खुला था, तो इसमें बहुत लोगों ने इन्वेस्टमेंट किया। तो ऐसे मौके मिलते हैं तो आप भी खरीदने के लिए जा सकते हैं, क्योंकि काफ़ी बेहतरीन ग्रोथ इसमें है और जिस हिसाब से रिजल्ट्स आए हैं और अच्छा परफॉर्म करना चाहिए क्लियरली।
और अगर अगले नतीजे भी इसी तरीके से बहुत बेहतरीन आते हैं तो कंपनी और ऊपर जाएगी। पर हाँ, बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करने के लिए नहीं बोलूँगा क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग आती है तो ये वापस से फिसलेगा, जैसे कि पहले भी इसमें हो रखा है। तो उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए आप इसमें इन्वेस्टमेंट करने के लिए अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है तो जा सकते हैं। यही टोटल अपडेट था vikas ecotech लिमिटेड को लेके। Thanks for watching इस वीडियो।